आज के वीडियो में आप देखिएगा कि जो आपका ग्रेजुएशन का जो कोर्स है that is 4 year under graduate programme, that is fyugp। और आपको पता होना चाहिए कि Ranchi university में 2022 से नया education policy that is new education policy ये लागू हो चुका है। आपका जो एडमिशन हो रहा है इस बार से 2022 से, तो आप बिल्कुल नए education policy के अकॉर्डिंग एडमिशन ले रहे हैं और आपको वो सारे पेपर्स पढ़ने होंगे। क्योंकि इस education policy में बहुत बदलाव हो चुका है, बहुत सारे पेपर्स इंक्लूड किए गए हैं, बहुत सारे, अ, वोकेशनल पेपर्स इंक्लूड किए गए हैं, बहुत सारे कॉमन कोर्सेस इंक्लूड किए गए हैं। इसमें है क्या, इसमें ज़्यादातर जो है वोकेशनल कोर्स पे भी फोकस किया गया है, इवन बहुत सारे कॉमन कोर्सेज पे भी फोकस किया गया है। तो अगर एक स्टूडेंट कोई भी ऑनर्स करता है, अ, मान लेते हैं ज्योग्राफी करता है, पॉलिटिकल साइंस करता है, हिस्ट्री करता है, कॉमर्स करता है, लेकिन तमाम स्टूडेंट को, चाहे वो किसी भी ऑनर्स के हो, कुछ कॉमन कोर्सेस हैं जिसको उसे उन्हें पढ़ना होगा कॉमन कोर्सेस में। तो आज का वीडियो पे हमारा जो फोकस होगा sem 1 के जो कॉमन कोर्सेस है उसके ऊपर ओवरव्यू। चलिए देखते हैं क्या है। सबसे पहले देखिए जो हमने, अ, सिलेबस ओवरव्यू 2022 के लिए common courses of sem 1 के लिए यहाँ पे इस तरीके से हमने चार्ट बना रखा है पहले से आपको, ताकि इजी समझ में आ जाए। देखिए सबसे पहले आप जो कंफ्यूज हो रहे हैं, आपके पास जो क्वेरीज है, क्वेश्चन है कि कितने पेपर आपको पढ़ने हैं, तो हमने यहाँ पे लिस्टिंग कर दी है। आप सीरियल नंबर 1 से लेकर 6 तक देखेंगे आपको इतने सारे पेपर्स पढ़ने हैं। मैंने कोर्स कोड भी ना यहाँ पे लिखा, उसके पेपर्स के नाम भी है, साथ में मार्क्स कितने नंबर का, कितने मार्क्स का आएगा, कितने में पास होना है और कितना इसको, अ, कितनी प्रैक्टिकल होगी। तो सबसे पहले देखें सीरियल नंबर 1 में common course 1, ये सबके लिए है, चाहे किसी भी ऑनर्स का स्टूडेंट हो, सबको पढ़ना। और इस पेपर्स का नाम क्या है, language and communication, communication skills modern Indian language including T R L। इसमें क्या पढ़ना आपको, या तो M I L Hindi 100 marks का पढ़ना है या फिर non Hindi plus other language, that means 50 number का नॉन हिंदी और 50 नंबर का अदर लैंग्वेज पढ़ने हैं। ठीक है, दोनों मिलाकर 100 नंबर होना चाहिए। और एम I L Hindi अगर आप लेते हैं प्योर तो वो 100 मार्क्स का होता है। अब आपके पास एक सवाल हो सकता है, अदर लैंग्वेज में आप क्या क्या ले सकते हैं, तो इसका, इसका भी मैंने एक चार्ट बना रखा है पहले से। आप देखिए, अगर आप नॉन हिंदी 50 नंबर का लेते हैं और अदर लैंग्वेज जो है आप क्या कौन सा सेलेक्ट कर सकती है, सारे लैंग्वेजेस में, लैंग्वेजेस में आपको को, कोई एक सेलेक्ट करना है। तो आप देखें अल्टरनेटिव इंग्लिश कम्युनिकेशन है, बंगाली है, संस्कृत, उर्दू हो, खड़िया, खोरठा, कुरमाली, कुड़ुक, मुंडारी, नागपुरी, पंचपरगनिया और संताली, इसमें से कोई भी आप जो है ले सकते हैं। साथ में आपका नॉन हिंदी भी होगा। तो टोटल 50 नंबर और 50 नंबर ये अदर लैंग्वेज 100 नंबर का हो गया। एक चीज़ आप ध्यान रखें, जब आपके इसका एग्जाम होगा, सी सी वन का एग्जाम होगा, तो आपका जो एक ही ड्यूरेशन में, एक ही सेशन में दोनों पेपर का क्वेश्चन मिलेगा, यानी नॉन हिंदी का भी मिलेगा आपको, अदर लैंग्वेज का भी मिलेगा। दोनों को आपको एक ही साथ करके सेम ड्यूरेशन में कंप्लीट करके आपको लिखना है और देना है, वो सबमिट करना है। ठीक है, तो ये हो गया आपका सी सी वन, क्लियर है। इसका एंड सेम एग्जाम 100 मार्क्स का होगा, पासिंग मार्क्स 40 है, प्रैक्टिकल नहीं है, बिल्कुल नहीं। उसके बाद सीरियल नंबर 2 में देखेंगे सी सी टू, इसमें जो पेपर अंडरस्टैंडिंग इंडिया, इंडिया के बारे में समझना जानना, जैसे ज्योग्राफी भी इसमें थोड़ा सा है, इसमें सिविक्स भी है, थोड़ा सा हिस्ट्री भी है, थोड़ा सा इंडिपेंडेंस डे से रिलेटेड भी चीज़ें हैं यहाँ पे। तो आपको समझना है कि अंडरस्टैंडिंग इंडिया पेपर इंक्लूड क्यों गया, ताकि हर स्टूडेंट थोड़ा जाने, है ना। अगर कोई कॉमर्स का भी है, कंप्यूटर का भी है, या कोई और स्टूडेंट ऑनर्स का है, तो वो भी अंडरस्टैंडिंग इंडिया पेपर को पढ़े। इसकी एंड सेम एग्जाम जो 100 मार्क्स की होगी और इसमें पासिंग मार्क्स लाना 40, इसकी कोई प्रैक्टिकल नहीं है। सी सी थ्री में आप देखेंगे health and wellness, yoga education, sports and fitness, ये पेपर को भी अब सबको पढ़ना है और कंपलसरी कर दिया गया है कि हेल्थ एंड वेलनेस पे फोकस है, योगा एजुकेशन पे भी फोकस है, स्पोर्ट्स है, डिफरेंट टाइप्स के स्पोर्ट्स है, बैडमिंटन है, वॉलीबॉल है, इस तरीके के स्पोर्ट्स इसमें देखने को मिलेंगे। तो आप जब क्लासेस करेंगे तो आपको ये सारी चीज़ आपको कराया जाएगा, आपको पढ़ना होगा, ठीक है। एंड सेम एग्जाम इसका 75 मार्क्स का होगा, जिसमें आप पास होंगे 30 नंबर पे, और इसकी प्रैक्टिकल होगी, यस प्रैक्टिकल है, और इसकी प्रैक्टिकल की मार्क्स कितनी होगी, 25 नंबर की, उसमें आपको 10 नंबर मिनिमम आपको लाना होगा। तो देखेंगे टोटल यहाँ पे कितना हो गया, 100 नंबर का ही हुआ, बट इस यहाँ पे थ्योरी भी, थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों को अलग-अलग यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है। तो ये आपके semester 1 में 3 common courses हैं, C C one, C C two and C C three, ये पेपर्स के नाम है, ये सारे एग्जाम के मार्क, मार्क्स स्कीम का स्ट्रक्चर है। अब उसके बाद आपको जो है ऑनर्स पेपर क्या है, यहाँ पे 4 नंबर में I R C one है, आ, फिर आई वी एस वन ए है और एम जे वन है। तो पहले हम बात कर लेते हैं एम जे वन का। एम जे वन जो है major paper, that is honours paper, ये भी 100 मार्क्स का ही होगा। तो इसमें अभी हमने मार्क्सिंग, मार्क्स स्कीम नहीं लिखा, नेक्स्ट वीडियो में आपको हम ये सारे जो है सीरियल नंबर 4 से लेकर 6 तक का सारे मार्क्स को लिखेंगे, कितने में पास होना है, कैसे करना, वो आपको हम ज़रूर बताएंगे। फिलहाल आप ये समझते, समझिए यहाँ पे कि आपका जो ऑनर्स पेपर अब तक जिसको जो हम ऑनर्स कहते हैं, कहते आ रहे हैं, अब हम लोग यहाँ पे कहेंगे मेजर पेपर। जैसे आपने ज्योग्राफी लिया, आपने हिस्ट्री लिया, पॉलिटिकल साइंस लिया, इकोनॉमिक्स लिया, तो आपका वो मेजर पेपर हो जाएगा। मेजर पेपर के अकॉर्डिंग ही आपका जो है इंट्रोडक्टरी रेगुलर कोर्स दिया जाएगा। इसके अकॉर्डिंग जिस तरीके से आप पहले सब्सिडरी या जेनरिक पेपर कहते थे, यहाँ पे उसी के बेस्ट पे इंट्रोडक्टरी रेगुलर कोर्स यहाँ पे 1 है। चूँकि ये semester 1 का, तो इसका जो कोड है I R C one, ठीक है। तो ये major paper, introductory regular paper जो है मेजर पेपर के अकॉर्डिंग ही मिलेगा। और सीरियल नंबर 5 में जो आप देखेंगे इंट्रोडक्टरी वोकेशनल स्टडीज़, एक पेपर वोकेशनल का भी होगा इसमें। अब चूंकि वोकेशनल के हमने यहाँ पे आ, कोई मार्क्स नहीं लिखा, नेक्स्ट वीडियो में इसको बताएंगे। आ, बस इतना समझना है कि जो भी वोकेशनल पेपर होगा ये वर्क बेस्ड होगा, ठीक है। ये इसमें इवेंट्स होंगे, एक्टिविटीज़ होंगे और इसमें कुछ जॉब ओरिएंटेड कोर्स होंगे, ठीक है। इसलिए इसको हम नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताएंगे। बस आपको हमने ओवरव्यू दे दिया कि आपको कितने पेपर्स एक सेमेस्टर में पढ़ने हैं और कितने common course है जो सारे स्टूडेंट्स को पढ़ने हैं, चाहे वो किसी भी ऑनर्स का हो, ये सबको ये पेपर्स सीरियल नंबर 1 से लेकर सीरियल नंबर 3 तक पढ़ना है। और जो उसके बाद जो चेंज होगा यहाँ से ऑनर्स पेपर अलग अलग ऑनर्स का अलग अलग इंट्रोडक्टरी रेगुलर कोर्सेस होंगे। तो मैं समझता हूँ ये आपको वीडियो समझ में आया। इनकेस अगर कोई प्रॉब्लम तो आप ज़रूर कमेंट करें। टीचर्स के लिए भी, प्रोफेसर्स के लिए भी ये स्टूडेंट्स को आसानी से समझाने का ये बहुत बेहतरीन तरीका हो सकता है कि आप इस वीडियोस को भी शेयर कर दें ताकि स्टूडेंट्स जो है अच्छे से इसको समझ जाएँ। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you very much.